इन लोगों को गरीबों से कुछ लेना, अतिरिक्त 20 लाख राशन कार्ड जोड़ करके गरीबों को हरा राशन कार्ड देने का काम ऐसी रही है। ये देते हुए तो नहीं है, ये आपके पास जो है वो छीन लेने वाले लोग हैं। आज यहाँ गिरिडीह जिले के द्वार कार्यक्रम के शुभारंभ के शुभ अवसर पर हमारे साथ मंच पर उपस्थित हमारे मंत्रिमंडल के सहयोगी मंत्री आदरणीय आलमगीर आलम साहब, यहाँ उपस्थित हमारे बड़े भाई जगन्नाथ महतो जी, जो शिक्षा विभाग के मंत्री भी हैं, हमारे साथ मंत्रिमंडल के सहयोगी सत्यानंद भोक्ता जी, यहाँ उपस्थित आपके स्थानीय विधायक सोनू जी, यहाँ उपस्थित विधायक विनोद सिंह जी, यहाँ उपस्थित जिला परिषद के अध्यक्ष उपाध्यक्ष गण, जिला के आयुक्त उपायुक्त, पुलिस कप्तान, सभी वरिष्ठ पदाधिकारीगण और विशेषकर आज यहाँ इस कार्यक्रम में गिरिडीह जिले के 13 प्रखंड, 4 अनुमंडल और लगभग 350 पंचायतों से आए हुए आप सभी ग्रामीणों, किसान भाइयों, माताएं बहनें, नौजवान साथी, बड़े बुजुर्ग और अबोरेन गो बाबा बोया मिश्रा को, मझी हड़ाम गुड़ित नायके को सनाम खन पहिल अलिंग सेन खन अडी अडी सराव और गुण मनाओ जोहार। आपकी योजना, आपकी सरकार, आपके द्वार।
इस कार्यक्रम के नाम से ही आप अंदाजा लगा सकते हैं कि सरकार का उद्देश्य और सरकार की मंशा क्या है। हमारा यह Jharkhand प्रदेश जंगल, पहाड़, नदी, नाला, ऊंचे नीचे पहाड़ों से बनावट वाला ये राज है और हमारे लोग इस राज के ऐसे ऐसे कोने कोने में रहते हैं। कोई पहाड़ के ऊपर, कोई पहाड़ के नीचे, कोई नदी के किनारे, ऐसे कोने कोने में रहते हैं। कोई पहाड़ के ऊपर, कोई पहाड़ के नीचे, कोई नदी के किनारे, एक घर दो घर बसा बसा करके लोग अपना अपना जीवन यापन करते हैं। और हमेशा से ये बातें सुनने को मिलता है कि सरकार की योजना तो दूर की बात है, न सरकार की आवाज जाती है, न सरकार की पदाधिकारी जाती है, न सरकार का नजर उन तक पहुंचता है। इसी को ध्यान में रखकर हम लोगों ने पहला चरण आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम प्रारंभ किया था और जिसके माध्यम से लगभग 6000 शिविरों का आयोजन हुआ था। किसी पंचायत में, किसी घर के, किसी ग्रामीण के घर के सामने, आपके आस पड़ोस में ये शिविर लगता था और जो पदाधिकारी कभी भी उन जगहों पर नहीं जाते थे, वहां पर पदाधिकारियों को पहुंचकर भेजकर आपकी समस्या और आपका समाधान करने का हम लोगों ने प्रयास किया था। और उन 6000 शिविरों के माध्यम से लगभग 35-40 लाख आवेदन हमारे पास आए थे और उन आवेदनों का लगभग 99% समस्या का समाधान भी राज्य सरकार ने अब कर दिया है।
लेकिन वही बातें पूरी नहीं होती है। अभी तो 20 सालों का जो हमारे विरोधियों के द्वारा इस राज को जो तहस नहस किया गया था, उस राज को फिर से जीवंत करने का संकल्प के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं। इसमें थोड़ा वक्त लगेगा। जो घाव इन लोगों ने इस राज को दिया है, उस घाव को भरने में थोड़ा वक्त लगेगा। इसके लिए आप सब लोगों का भी सरकार का सहयोग बहुत ही जरूरी है। आपका आशीर्वाद सरकार के लिए बहुत जरूरी है। आज उसी कड़ी में जो आपके लिए सरकार योजना बनाती थी, पूर्व में 20 सालों में आपके लिए जो योजना बनी, उन सब को इन लोगों ने आपस में बंदर बांट करके कागज कलम में ही खा करके खत्म कर दिया। और आज आपकी ये सरकार आपके लिए जो योजना बना रही है, वो योजना का गठरी बांध बांध करके पदाधिकारी अब आपके घर के दरवाजे में खड़े नजर आएंगे। बस आपको उस योजना को अपना घर में ले जाना है ताकि आप उसका लाभ ले सके। आप उन योजनाओं से आने वाले पीढ़ियों के लिए बेहतर व्यवस्था खड़ा कर सके, उनके लिए बढ़िया रास्ता बना सके। ये हमारी सोच है। आज आप सब लोगों को मालूम है, इस राज्य में गरीब की संख्या बहुत है। इस राज्य में हमारे इतने गरीब लोग हैं कि खाना पीना तो छोड़ दीजिए, तन ढकने के लिए कपड़ा भी नहीं होता था। हमने भारत सरकार से कहा था, जो इस राज्य में हमारे विरोधी लोग हैं, इन्हीं लोगों का दिल्ली में सरकार चल रहा है, भारतीय जनता पार्टी का। हमने प्रधानमंत्री जी से कहा था कि हमारे राज्य में मजदूर किस्म का लोग सबसे अधिक है, गरीबी हमारे राज्य में सबसे अधिक है, देश का सबसे पिछड़ा राज्य है ये Jharkhand. और कोरोना में आपने देखा कि इस राज्य से सबसे अधिक लोग दूसरे राज्यों में पलायन करने जाते थे, मजदूरी करने जाते थे। आज इस राज्य के हर गरीब, हर बुजुर्ग, हर विधवा महिला, हर एकल महिला को हम पेंशन देना चाहते हैं। आप हमें इसमें मदद कीजिए। लेकिन भारत सरकार ने हमारी एक भी बात नहीं सुनी।
लेकिन जब हमने देखा कि भारत सरकार अब इस पर कोई निर्णय नहीं लेना, तो हम लोगों ने अपने से संकल्प लेते हुए इस राज्य के हर पेंशन को हम लोगों ने सर्वजन कर दिया। अब इसमें कोई एपीएल बीपीएल नहीं, सभी वृद्धाओं को पेंशन, सभी विधवाओं को पेंशन, सभी एकल को पेंशन देने का योजना, और वो भी एकदम सुनिश्चित समय पर महीना के 5 तारीख तक में वो पेंशन आपके खाते में जाने का भी हम लोगों ने पदाधिकारियों को निर्देश दिया है। कोई भी विलंब पेंशन में नहीं होना चाहिए। और तो और 20 सालों की हमारी विरोधियों की जो सरकार थी, आपने देखा होगा पिछला बार देने का तो छोड़ दीजिए, ये जमात ही ऐसी रही है, ये देते हुए तो नहीं है, ये आपके पास जो है वो छीन लेने वाले लोग हैं। और उसी का परिणाम था जो गरीबों को राशन दिया जाता था, लगभग 11-12 लाख राशन कार्ड तक इन लोगों ने डिलीट कर दिया था। वहीं जब हमारी सरकार बनी, आज हम लोग अतिरिक्त 20 लाख राशन कार्ड जोड़ करके गरीबों को हरा राशन कार्ड देने का काम कर रहे हैं। इन लोगों को गरीबों से कुछ लेना देना नहीं है। अनेकों योजना है जिसको आज हम आप तक पहुंचाने जा रहे हैं, जो विशुद्ध रूप से हमारी ग्रामीण अर्थव्यवस्था को मजबूती प्रदान करेगा। चाहे वो पशुधन योजना हो, चाहे मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना के माध्यम से हो, चाहे बिरसा हरित ग्राम योजना के माध्यम से हो, चाहे ध्यान से शांति शांति नहीं तो थोड़ा सा तार वार सट गया था, ध्यान से खड़े रहिएगा, तार वार इधर उधर रहता है, थोड़ा सा सबको ध्यान रखिएगा, कोई किसी को पैर वार में ना लगे। कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, छोटा सा फटाका फूटा था। तो कई ऐसी चीजें हैं, बहुत सारी बातें हैं। अगर मैं हर बातों को कहना शुरू करूंगा तो आज दिन भर भी हम बोलेंगे तो बातें खत्म नहीं होंगी। आज इतनी सारी योजनाएं आप लोगों के लिए हम लोग लेके आए हैं। आज हमारे लिए काफी गौरव की बात है। कल अंतरराष्ट्रीय बालिका दिवस भी है, बालिका दिवस भी था, और आज हम लोग इस मंच से सावित्रीबाई फूले किशोरी समृद्धि योजना का भी शुभारंभ करने जा रहे हैं। ये हमारी बच्चियों के लिए, हमारी स्कूल कॉलेज जाने वाले बच्चियों के लिए, हम लोगों के लिए काफी गौरव का दिन है। आज इस योजना के माध्यम से लगभग 9 लाख बच्चियों को हम लोग <clears throat> Savitribai Phule किशोरी योजना के माध्यम से जोड़ने जा रहे हैं। और जब वो बच्ची 18 साल की होगी तब उसको एक मुश्त 40 लाख रुपए तक हम लोग देने का काम करेंगे। और बच्चों की पढ़ाई को लेकर तो हम लोग लगातार निरंतर प्रयासरत हैं। अभी आप देख रहे होंगे कि हर जिला में एक नया स्कूल, मॉडल स्कूल बन के तैयार हो रहा है। और हमारा संकल्प है, क्योंकि 2 साल हम लोग कोरोना में फंसे रहे, आप सब लोगों को मालूम है कोरोना ऐसा था कि सबको घर द्वार में ताला लगा करके बंद करके रहना पड़ा। 2 साल के बाद जब हम लोगों ने काम शुरू किया, आज उसी के परिणाम के अनुरूप हम लोग हर जिला में एक मॉडल स्कूल बनाने जा रहे हैं, सरकारी मॉडल स्कूल। और वो ऐसा स्कूल होगा जो यहाँ इस राज्य के जो प्राइवेट स्कूल होते हैं उससे भी बेहतर स्कूल हम लोग साबित करेंगे उसको। हमारे बच्चे प्राइवेट स्कूलों को देखकर काफी आकर्षित होते हैं, लेकिन पैसे के अभाव में वो इन स्कूलों में पढ़ाई नहीं कर पाते हैं। तो हम लोगों ने यह संकल्प लिया, क्यों नहीं अब राज्य सरकार के स्कूलों को भी ऐसा स्कूल बनाया जाए जो प्राइवेट के बराबर और उसके टक्कर का हो और उसी स्तर का शिक्षक हो, उसी स्तर का पढ़ाई का भी व्यवस्था हो। और अगला सत्र से हमारा प्रयास है कि उन स्कूलों को प्रारंभ करने का लगातार इसमें काम चल रहा है। आप लोगों ने देखा होगा कि इस राज्य में हमारे जो अनुसूचित, हमारे जो कल्याण विभाग के हॉस्टल हुआ करते थे, और वो कल्याण विभाग के हॉस्टल जब से बने कभी नहीं वो बना, और वो आज पहली बार पूरे तरीके से जीवंत हो रहा है। और तो और उन बच्चों को वहां पर रसोईया भी उपलब्ध कराने का हमारा संकल्प है और वहां पर चौकीदार भी उपलब्ध कराने का हमारा संकल्प। आज यहां लगभग 350 पंचायतों से आप लोग आए हुए, अलग अलग संवर्ग, अलग अलग योजनाओं से आच्छादित लोग भी यहां मौजूद हैं। कई सारे लोग ऐसे हैं जिन लोगों को कई उम्मीदें सरकार के साथ बंधी पड़ी है।
क्योंकि सरकार जो पहले की सरकार थी ना सुनती थी ना करती थी, वो सिर्फ लाठी चलाना जानती थी और गरीबों का जान लेना जानती थी। आज ये सरकार सुनती भी है और लोगों का काम भी करती है। आज उसी का परिणाम है। आज हमारे पारा शिक्षक हो, चाहे वो सहायक पुलिस हो, चाहे जिला बल के पुलिस हो, चाहे सरकारी कर्मचारी का पुराना पेंशन स्कीम हो, चाहे हमारे इस राज्य के बूढ़ा बुजुर्गों लोगों का पेंशन का स्कीम हो, कई ऐसी योजनाएं। अभी हमारे शिक्षा विभाग के माध्यम से लगभग 25,000 नियुक्तियां निकलने जा रही हैं, जिसके माध्यम से हम बड़े पैमाने पर अपने आने वाले पीढ़ियों को नौकरियों से जोड़ने का काम करेंगे, शिक्षा से जोड़ने का काम करेंगे। इतिहास हो गया इस 20 वर्षों में जेपीएससी जो कभी भी बिना विवाद का परीक्षा नहीं कराता था, उस जेपीएससी के माध्यम से इस बार हम लोगों ने 2500 बच्चों को बिना विवाद किए नियुक्ति दिया है। और आज वो कहीं बीडीओ, कहीं सीओ, कहीं हमारे कलेक्टर बन करके तैनात हो गए। और आपको सुनकर आश्चर्य होगा कि उन सभी कलेक्टर, बीडीओ, सीओ में जो हम लोगों ने 250 बच्चों को नियुक्त किया, उन सब में 33 बच्चे ऐसे भी हैं जो किसी का माता पिता आंगनबाड़ी सेविका सहायिका है या फिर कोई मजदूर का बेटा बेटी है। ऐसे बच्चों को हम लोगों ने नियुक्त किया है। ये सुनकर खुशी होती है। आज उसी तरीके से यहां पर देश विदेश में भी पढ़ने के लिए हमारे होनहार बच्चे चाह करके भी नहीं जा पाते थे, उनके पास पैसा नहीं होता था। आज हम मरांग गोंके परदेशीय योजना लाए हैं, जिसके माध्यम से विदेशों में एसटी, एससी, ओबीसी के बच्चों को 100% स्कॉलरशिप में पढ़ने के लिए हम भेजने का काम कर रहे हैं। कई ऐसे ही है। आज बहुत सारी समस्याएं जो 20 साल में इन लोगों ने इस राज्य को समस्याओं के जंजाल में ढकेल रखा है, 20 दिनों में ये चीजें संभव नहीं है कि समस्या का समाधान होगा। लेकिन मैं आपको आश्वस्त करना चाहता हूं कि अगर इच्छा शक्ति हो तो हर समस्या का समाधान है, लेकिन इसके लिए सब्र के साथ, सरकार के साथ कदम से कदम मिलाकर के चलना होगा, तभी समस्या का समाधान होगा। आज इस राज्य में हमारी प्राथमिकता है हमारे ग्रामीण लोगों के लिए उनकी आर्थिक रूप से उनको कैसे समृद्ध बनाया जाए, उनके आय के संसाधन कैसे बढ़ाए जाए। इसके लिए मुख्यमंत्री रोजगार योजना के माध्यम से, बिरसा हरित ग्राम योजना के माध्यम से, फूलो झानो योजना के माध्यम से महिला हो, नौजवान हो, स्त्री हो, पुरुष हो, सभी लोग उसका आप लाभ ले सकते हैं। आज सरकार आपके लिए दरवाजा खोल के खड़ी है। आज आप बैंक के पास जाते हैं कोई रोजगार सृजन करने के लिए, लोन लेने के लिए, तो बैंक आपको कितना पैसा देता है वो आपको अच्छी तरीके से पता है, और कितना भारी भरकम इंटरेस्ट लगा करके देता है वो भी आपको पता है। आप लोग कोई गाड़ी, ट्रैक्टर, मोटरसाइकिल अगर आप लोग लोन में लेते हैं, अगर एक किस्त फेल हो गया तो दूसरे दिन लठैत लेके पहुंच जाता है और आपका गाड़ी खींच के लेके चला जाता है।